बिहार में कोरोना मरीजों का आकरा 82,000 के पार पहुँच चुका है 420 लोग कोरोना से अब तक जान गवा चुके है बिहार के बधाली के लिए क्या ही कहा जाए एक और कोरोना मरीजों का आकरा बढ़ रहा है वहीं लोग अब भी बेपरवा है आज 321 नए कोरोना मरीज मिले है 10 अगस्त को कोरोना मरीज के कुल संक्या 82,741 हो चुकी है खत्रा हर रोज बढ़ता जा रहा है कोरोना के खौप से हरकंप मचा हुआ है 10 अगस्त को पटना में 402 मरीज मिले है बेगुसराय में 171 मरीज बकसर में 179 मरीज वैशाली में 149 मरीज मुझपरपूर में 114 मरीज समस्तिपूर में 116 शारण में 113 पशिम चंपारण में 108 मरीज ये वो जिले थे जहां 100 से ज़्यादा मरीज मिले है मैं आज उन्जलों का नाम बताने जा रहा हूँ जहां कोरोना विस्पोट हो चुका है कोरोना की रोक थाम के लिए बिहार सरकार ने एक नई कवायद शुरू की है कवायद ये कि अगर आप कोरोना मरीज के एटेंडेंट हैं तो आपको दूर से ही पहचान लिया जाएगा और आपको देखकर लोग अस्पताल में अलर्ट हो जाएंगे बिहार के सभी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में कोरोना के मरीजों और उनके एटेंडेंडेंड को अपनी कलाही में हैंड बेंड लगाना होगा दोनों के हैंड बेंड के रंग अलग-अलब होंगे ताकि कोड़ोना संक्रमित और अस्पताल में मवजूद रहने वाले उनके एटेंडेन के बीच अंतर पता चल सके स्वास्तिभाग ने अस्पतालों में संक्रमन को फैलने से रोकने के लिए ये कदम उठाया है अस्पताल प्रशासन अब कोरोना संक्रमितों और उनके पडिजन जो अस्पताल में रहते हूं उन्हें ये हैंडबेंड उपलब्द कराएगा इससे अस्पताल में दूसे रोगों के इलाज के लिए आने वाले मडिजों के बीच भी अंतर किया जा सकेगा उन्हें कोवीड वार्ड की और जाने से रोका जाएगा अस्पताल को संक्रमन से मुक्त रखने की दिशा में ये कवायत की जा रही है स्वास्थ भाग के निर्देश पर राज के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में 108 के कुरोना वार्ड बनाए गया है इसके अलावा नालंदा मेडिकल कॉलेज अस्पताल, अनुग्रह नारायन, मगद मेडिकल कॉलेज एवम अस्पताल गया, DMCH दरवंगा और JLN MCH भागलपूर को विशेश कोवीड अस्पताल गोसित किया गया है दूसरे मेडिकल कॉलेज अस्पतालों को 100 बेट के वार्ड कॉर्णा मरीजों के लिए बनाए गया है इनमें मरीजों की देखवाल को लेकर CCTV कैमरे भी लगाए गया है ताकि हर रोच मरीज की देखवाल की जा सके इन CCTV को वार्ड के परमुक डॉक्टर के चैंबर से जोड़ा गया है ताकि वो हर पल देख सके और मरीज को जरुरत के हिसाब से दवा और अनचिक सा उपलब करा सके बिहार में कोरोना के आंकड़े और साथी साथ मौत के आंकड़े के पीछे की वज़ा है कहीं इसके पीछे की वज़ा कोरोना से बेखाओफ होकर चलने का तो नहीं है अगर ऐसा नहीं है तो बिहार का मंजर ऐसा क्यों दिख रहा है अब भी वक्त है समखने का सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क लगा के चलने का आप देख रहे हैं बिहार तक और मैं हूँ आपके साथ